तो यहाँ पर दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग एक यूट्यूब के घटिया जो है कुछ पॉलिसीज होते हैं, यूट्यूब के कुछ घटिया घटिया काम होता है जिस पे हम लोग उंगली उठाएंगे।
जिस थाली में खाते हो उसी थाली में करते हो छेद। अरे थोड़ा इमोशन पे कंट्रोल करो यार जब बात करते हो। नमस्कार दोस्तों, welcome to life with Saif. इस वीडियो की शुरुआत में manoj dey भाई का एक छोटा सा क्लिपिंग तो आपने देखा होगा, जहां पे उन्होंने बुलाया यूट्यूब को घटिया और कहा उनके गाइडलाइंस घटिया है और उनका काम घटिया है। manoj dey भाई आपकी मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन ये बात दिल पे लग गई यार। बहुत सारे यूट्यूबर्स आपको फॉलो करते हैं, मैं भी आपको फॉलो करता हूँ, पर ये स्टेटमेंट जो आपने कहा वो बिल्कुल गलत है। आपको ऐसा नहीं कहना चाहिए। जिस थाली में खाते हो उसी थाली पे छेद गलत है मनोज भाई। इमेजिन करो यूट्यूब के बिना आप क्या हो, आप कौन हो, आपको कौन जानता है? ये नाम, ये फेम, ये पैसा सब कुछ आपका यूट्यूब के वजह से ही है और उसी को आप घटिया बुला रहे हो और उसके बारे में सोच भी नहीं रहे हो। और मनोज भाई, आपके वीडियोस का नीच क्या है? किस टॉपिक्स पे आप वीडियोस बनाते हो?
मेरा अगर चैनल का नीच पकड़ा जाए तो दोस्तों हम लोग करते हैं यूट्यूब रिलेटेड वीडियोज,
यूट्यूब पे वीडियो बनाते हो, उसमें कैसे सफल होना है उस पे वीडियो बनाते हो, उसके गाइडलाइंस पर वीडियो बनाते हो। वो गाइडलाइंस के बारे में जो आप वीडियो बनाते हो वो वीडियोस वायरल होते हैं, वो वीडियोस को बहुत सारे लोग देखते हैं, उसका आपको मिलता है व्यूज, उसके आपको मिलते हैं एड्स, उससे आपको मिलता है पैसा, और आप उस यूट्यूब के गाइडलाइंस को घटिया बुलाते हो। अरे ये सब कहने से पहले थोड़ा सोचा होता। यूट्यूब आपका बॉस है, आपका भगवान है मनोज भाई, इसके बारे में गलत बोलना बिल्कुल गलत होगा।
यूट्यूब से रिलेटेड हम लोग वीडियोस बनाते हैं। हम लोग करते हैं कोशिश कि यूट्यूबर कैसे बने, यूट्यूब पे ग्रो कैसे करें, यूट्यूब पे व्यूज़ कैसे लाएं, सब्सक्राइबर्स कैसे लाएं।
आप कई सारे लड़कों को इंस्पायर करते हो, मोटिवेट करते हो कि यूट्यूब में आ जाओ, ये अच्छा प्लेटफॉर्म है, या आप बहुत अच्छा पैसा बना सकते हो, नाम कमा सकते हो। उल्टा आप इसी यूट्यूब को घटिया बुलाते हो। अगर यूट्यूब को घटिया काम करना होता तो आपको यहाँ तक नहीं पहुंचाता यूट्यूब। आप जो सीना तान के बोलते हो कि मेरे पास आठ लाख सब्सक्राइबर्स है, इतने सारे लोग मुझे देखते हैं, इंक्लूडिंग मैं भी आपको देखता हूँ, पर ये सब रहते हुए यूट्यूब के बारे में भला बुरा आपको नहीं बोलना चाहिए था। ये वीडियो आप तक पहुंचेगी नहीं पहुंचेगी मुझे नहीं पता, क्योंकि मेरा ये बोलना बहुत जरूरी था, क्योंकि मैं हर्ट हुआ, क्योंकि मैं आपका एक फैन हूँ। जब आप ऐसे बात करते हो तो मुझे बहुत बुरा लगता है। बहुत सारे लोगों को देख के मैं भी यूट्यूब के अंदर आया, उसमें आप भी एक हो। आप ही यूट्यूब के बारे में ऐसा बात करें, ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। अगर आप ये वीडियो देखें तो इसके बारे में दो मिनट के लिए ज़रूर सोचें। और manoj dey फैंस, अगर आपने ये वीडियो देखा और आपको लगता है कि मैं सही कह रहा हूँ तो नीचे comment बॉक्स में ज़रूर comment करना। अगर आपको लगता है कि मैं जो भी कह रहा हूँ गलत है तो वो भी मुझे comment सेक्शन में बताना। मैं भी एक यूट्यूबर हूँ। कैरी मिनाटी का वीडियो जो धूम मचा रहा था, जब वो निकल गया मुझे भी इक्वली बुरा लगा। जब बाकी लोग यूट्यूबर्स के बारे में बात कर रहे थे तो इस बात से भी मुझे बुरा लगा। इसीलिए मैंने भी यूट्यूब और टिकटॉक के बारे में एक वीडियो बना के पोस्ट किया, जहां मैंने बोला है कि यूट्यूबर्स डेफिनेटली ज़्यादा मेहनत करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैंने टिकटॉक को कोसा। किसी भी प्लेटफॉर्म को नहीं कोसना चाहिए, चाहे वो यूट्यूब हो या टिकटॉक।
कैरी मिनाटी का वीडियो अगर होता तो पूरे इंडिया का नाम रोशन करता, सबसे लाइक्ड वीडियो बन जाता और सारे रिकॉर्ड्स तोड़ के छप्पड़ फाड़ के निकल रहा था। जब ऐसा एक वीडियो निकला तो मुझे बहुत बुरा लगा। लेकिन भाई ऐसे एक वीडियो को मांगने का एक सही तरीका होता है, शायद हमें उस तरीके को अपनाना चाहिए, लेकिन यूट्यूब को भला बुरा नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि यूट्यूब बहुत सारे लोगों के लिए उनकी जिंदगी है, इंक्लूडिंग आपके लिए। कुछ गलत कहा हो तो माफ कर देना भाई और भाई के फैंस, बट मैं वही बोलता हूँ जो मुझे सही लगता है। और आपको क्या लगता है इसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर आपको मेरी बातें और मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, comment करो और मेरे चैनल को जरूर SUBSCRIBE करो। आपको मिलेंगे कुछ अच्छे व्लॉग्स और ऑनेस्ट कंटेंट इस चैनल पर। Thank you, love you all.